Hello everyone, Warren Buffett को कौन नहीं जानता। वॉरेन एडवर्ड बफेट उनका पूरा नाम है और वो एक अमेरिकन बिजनेसमैन, इन्वेस्टर, स्पीकर और फिलैंथ्रोपिस्ट हैं जो चेयरमैन और सी ई ओ हैं बर्कशायर हैथवे के। वह कुल आठ हज़ार चार सौ करोड़ डॉलर्स की संपत्ति के मालिक हैं। तो आप ही सोचिए, जिस व्यक्ति ने इतना धन कमाया हो उनके एक्सपीरियंसेस कितने कमाल के रहे होंगे। और अगर आपको उनसे ऐसे ही कुछ तरीकों के बारे में पता चल जाए जिनसे आप भी वेल्दी बन सकें तो कैसा रहेगा। तो चलिए जानते हैं उनके बताए हुए कुछ वेल्दी बनने के तरीकों के बारे में, जिसमें सबसे पहला है that reinvest your profits. सिर्फ यही एक लौता ऐसा तरीका है जिससे आप कंपाउंड ग्रोथ कर सकते हैं, because ऐसे आप पैसे से और पैसा बना सकते हैं। Number two is be willingly to be different, मतलब कुछ अलग और हटके करने की इच्छा पैदा करना। अक्सर हम वही करते हैं जो हम सुनते हैं, जिसकी वजह से आपको तकलीफ हो सकती है, लेकिन सुनी सुनाई बातों के अगेंस्ट जाकर कुछ करना थोड़ा क्रेजी जरूर लगता है, लेकिन अगर उसे ठीक तरीके से किया जाए तो उसके बेहतरीन परिणाम आपके सामने होते हैं। Number three is never stuck your thumb, means कुछ भी ना करना। अगर आप कुछ प्रोडक्टिव काम खोज पाने में समर्थ होते हैं तो उस काम को शुरू कर लेना चाहिए, खाली बैठकर टाइम नहीं वेस्ट करना चाहिए। Number four is spell out the deal before you start. किसी भी चीज को अनुसरण में लाने से पहले उसके विषय में पूरी जानकारी जरूर प्राप्त कर लें। ऐसा करके आप बड़े खतरों से बच सकते हैं। Number five is watch small expenses, अर्थात छोटे छोटे खर्चों पर भी नजर रखें। किसी आर्टिकल में एक आदमी के बारे में बताया गया था जिसने टॉयलेट पेपर के पाँच सौ रोल गिने थे, यह सुनिश्चित करने के लिए कि वह फटे हुए तो नहीं है। यह सुनकर थोड़ा एक्सट्रीम लगता है, लेकिन आपको इस तरह से पैसे बर्बाद नहीं करने चाहिए। मतलब ऐसे किसी भी स्टफ में पैसा ना लगाएं जिससे आप और पैसा नहीं बना सकते। Number six is assess the risk, मतलब किसी भी कार्य को शुरू करने से पहले उसकी सबसे खराब स्थिति के बारे में पूरी जांच परख कर लें। Number seven is be persistent. अगर एक बार के अटेम्प्ट में आपको सक्सेस नहीं मिलती है तो आप हार नहीं मान सकते। आपको कभी हार नहीं माननी चाहिए। लगातार कोशिश ही सफलता के द्वार खोलती है। Number eight is know when to quit, मतलब आपको पता होना चाहिए कि आपको कब क्या करना है।
कब आपको हाँ बोलना है और कब ना, कब आपको पैसे इन्वेस्ट करने हैं और कब नहीं। Number nine is limit what you borrow. आपको कभी भी उधार में कुछ भी लेने से बचना चाहिए, जैसे कि कुछ लोन्स, लेकिन आप स्टूडेंट लोन्स को कंसीडर कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर आप अपने करियर के लिए ही खर्चा करते हैं। लेकिन कुछ कार लोन्स जो लोग अक्सर लेते हैं, अगर आपको वो रीजनेबल टर्म्स और कंडीशन पर मिले तभी आपको उन्हें प्रेफर करना चाहिए। लेकिन यहाँ पर हमारा मतलब ये कतई नहीं है कि कुछ डेब्ट्स अच्छे होते हैं। अगर आप डेब्ट्स में जाकर उन वस्तुओं का वाइसली यूज कर पाएं जिससे आप पैसा बना सकते हैं, तभी वो बोरोइंग की वैल्यू है, अन्यथा ये व्यर्थ है। Number ten is know what success really means. अर्थात आपको पता होना चाहिए कि असलियत में सक्सेस का अर्थ क्या है। आपके अंदर कभी अहम मतलब ईगो को जगह नहीं देनी चाहिए। सक्सेस का अर्थ हर व्यक्ति के लिए अलग होता है, लेकिन सक्सेस का अर्थ कभी भी ईगोइस्टिक होना नहीं होता। We hope कि ये कुछ बातें आपके लिए भी उतनी ही कारगर साबित होंगी जितने कि वॉरेन बफेट फॉलोअर्स के लिए होती हैं। This is Divya from Tegonity dot com. जल्द हम फिर हाजिर होंगे एक ऐसी ही अमेजिंग वीडियो के साथ। टिल then good bye, जय हिंद।